Hello students, welcome to upciss। Tally series का lecture नंबर 35 है और आज हम इस वीडियो से स्टार्ट कर रहे हैं case study 3। ठीक है, यहाँ पर आपको टैली का सिलेबस दिखाएं तो इसमें बेसिक फंडामेंटल और overview of Tally, case study 1 जो कि अकाउंटिंग पे बेस्ड थी और केस स्टडी 2 जो कि अकाउंट विद इन्वेंट्री थी, और ये सब कंप्लीट कर चुके हैं। और अब हमारा स्टार्ट होगा inventory management with GST case study 3। ठीक है, तो अब हमारी ये वाली बुक स्टार्ट होने वाली है जिसका फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 तक होगा। ठीक है, जिसमें हम टैक्सेशन सिस्टम के बारे में जानेंगे, जीएसटी और इसमें कई सारी चीज़ें हम देखेंगे, गोडाउन्स क्या होते हैं, ठीक है, और cost centre, cost category, payrolls वगैरह, purchase return, sales return, credit note, debit note, कई सारी चीज़ें इसमें हम नहीं देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम केस स्टडी 3 के लिए सबसे पहले तो एक कंपनी बनाते हैं टैली में। ठीक है, और केस स्टडी 3 के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले कंपनी क्रिएट करते हैं। तो कंपनी क्रिएट करना आपको अच्छे से पता है, आपको अल्ट के साथ F3 यानी कि कंपनी इन्फो में आना है और यहाँ से क्रिएट कंपनी पे क्लिक करना है। ठीक है, ऊपर यहाँ पर आप डायरेक्टरी चेंज कर सकते हैं जो रखना चाहें। तो अब की बार जो डायरेक्टरी है वो हम यही रखेंगे, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट जो यहाँ पर सी यूजर वाली आ रही है ताकि हमें दिक्कत ना हो। और बाकी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मतलब डी ड्राइव में किसी भी फोल्डर में रख सकते हैं। ठीक है, समझ गए ना। तो ये तो आपको आता ही है डायरेक्टरी चेंज करना। चलिए फ़िलहाल यहाँ पर इसी डायरेक्टरी पर यहाँ पर हम कंपनी का नाम देते हैं। कौन सा नाम रहेगा, केस स्टडी 3 2017 से 2018, समझ गए। तो ये हो गया। और यहाँ मेलिंग नेम में, यहाँ पर मेलिंग नेम में UPCISS कर देते हैं और एड्रेस ब्लैंक छोड़ देते हैं। कंट्री यहाँ पर सेट करना ज़रूरी है और स्टेट भी सेट करना ज़रूरी है, उत्तर प्रदेश। बाकी ये चीज़ें आप यहाँ पर स्किप छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, फाइनेंशियल ईयर यहाँ पर चेंज करेंगे, 1/4/2017 होगा। ठीक है, 1/4/2017। ठीक, कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। और फाइनली इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये कंपनी जो थी हमारी कंप्लीट क्रिएट हो गई। ठीक है, और ये कंपनी हमारी बन चुकी है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देखेंगे ये ओपन भी हो चुकी है। और अब हम इसमें एंट्री करना शुरू करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये केस स्टडी 3 है जिसकी ये एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं और ये आप हमारी website U P C S S YouTube dot com से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको पता होगा, नहीं पता है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। वैसे भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर अप्रैल से स्टार्ट करते हैं चढ़ाना। कंपनी हमने बना ली है और पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कौन सा है, mister Sunil Joshi started a business with cash 18 lakh. ठीक है, मिस्टर जोशी ने क्या किया यहाँ पर देखिए जो, और इन्होंने 18 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया है और कैश यानी नगद स्टार्ट किया, समझ गए ना। तो आपको पता चल गया होगा डेबिट क्या होगा आपका, डेबिट हो जाएगा कैश। ठीक है, डेबिट क्या होगा कैश, और क्रेडिट यहाँ पर क्या हो जाएंगे मिस्टर जोशी। ठीक है, यानी मिस्टर सुनील जोशी, समझ गए। और ये कैपिटल अकाउंट होंगे, इनका लेजर बनेगा, अंडर किसके जाएंगे, कैपिटल अकाउंट के जाएंगे। और वाउचर कौन सा होगा, रिसिप्ट, क्योंकि बिजनेस को तो पैसा प्राप्त हो रहा है, समझ गए ना। तो चलिए इस एंट्री को फटाफट करते हैं। तो यहाँ पर हम चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, और अकाउंटिंग वाउचर में यहाँ पर सबसे पहले एंट्री करेंगे, वाउचर होगा रिसिप्ट आपका, क्रेडिट में कौन होंगे, मिस्टर सुनील जोशी, उनका लेजर बनेगा, तो यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन और मिस्टर सुनील जोशी, ठीक है, मिस्टर सुनील जोशी अंडर जाएंगे कैपिटल अकाउंट के, और यहाँ पर इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड जो ऑप्शन ये वाला है ये नो रहेगा, क्योंकि ये वाला ऑप्शन सिर्फ परचेज और सेल्स दो एंट्रियों में ही ऑन किया जाता है, समझ गए ना। एक बार आपको फिर से हमने बता दिया, और अब हम इसे एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। इसका अमाउंट कितना है, अट्ठारह लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया, तो यहाँ पर अमाउंट इसका हो जाएगा अट्ठारह लाख रुपए, ठीक है। और क्रेडिट सॉरी यहाँ पर डेबिट में कौन होंगे, डेबिट में कैश होंगे, कैश का लेजर पहले से ही बना होता है, और एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। पहली एंट्री हो गई। अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली entry mister Joshi deposit cash into bank, ठीक है, मतलब सोलह लाख रुपए इन्होंने H D F C bank में जमा किया है, तो आपको पता है वाउचर यहाँ पर कंट्रा हो जाएगा, क्रेडिट में कैश होगा क्योंकि जाने वाला है कितना, सोलह लाख रुपए, और डेबिट में यहाँ पर आपका H D F C bank होगा जिसका लेज़र बनेगा, तो यहाँ पर हम लेज़र बनाते हैं एच डी एफ सी, इसको पूरा कैपिटल लेटर में कर देते हैं, ठीक है, H D F C bank. और ये अंडर किसके जाएगा आपको पता होगा, बैंक अकाउंट, सभी प्रकार की बैंक जो है वो बैंक अकाउंट में जाती हैं। अब देखिए जब हम रियल लाइफ में वर्क करते हैं तो ये सारी डिटेल बैंक की जो होती है फिल कर देते हैं, ठीक है। फिलहाल अभी तो यहाँ पर हम इसे छोड़ देंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है, और इसे फाइनली फिर वापस से एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको अमाउंट मतलब नोट डालने हैं, जो नोट थे वो कौन कौन से थे और कितने थे। फिलहाल आप चाहें तो इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो दो एंट्री हमारी हो गई। अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। Mister Joshi purchase furniture twenty five thousand and electric fitting twelve thousand, मतलब यहाँ पर मिस्टर जोशी ने क्या किया, पच्चीस हज़ार रुपये का फर्नीचर और बारह हज़ार रुपये का इलेक्ट्रिक फिटिंग मतलब ये खरीदा है, और इन कैश यानी पेमेंट जो किया है वो कैश में किया, नगद किया है। तो इसकी एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर आपको पता है डेबिट कौन हो जाएंगे, ये फर्नीचर और इलेक्ट्रिक फिटिंग दोनों डेबिट होंगे और दोनों के लेजर बनेंगे। अंडर किसके जाएंगे, फिक्स्ड असेट के, क्योंकि दोनों ही स्थायी संपत्ति हैं। और क्रेडिट में कौन होगा, क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा। वाउचर कौन सा होगा, यहाँ पर वाउचर पेमेंट होगा क्योंकि भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। हो गई एंट्री, चलिए करते हैं। तो वाउचर यहाँ पर आपका पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में यहाँ पर फर्नीचर होगा जिसका लेज़र बनेगा, तो यहाँ पर हम लेज़र बनाते हैं फर्नीचर एंड अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेस्ट, फिक्स्ड असेस्ट, और इसे हमने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया। अमाउंट कितना है इसका, तो अमाउंट है आपका ये पच्चीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये हो गया। दूसरी बार फिर से डेबिट होगा, फिर से लेज़र बनेगा इलेक्ट्रिकल फिटिंग का, ठीक है, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेस्ट के, और फाइनली इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। इसका अमाउंट कितना है, इसका अमाउंट है बारह हज़ार रुपये, और क्रेडिट में आपका कौन है, क्रेडिट में आपका है कैश, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये फर्नीचर का, बारह हज़ार रुपये इलेक्ट्रिकल फिटिंग का, ठीक है। अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली entry mister Joshi issue a cheque twenty five thousand to Goyal property toward security for rented and office space. तो इस एंट्री के बारे में भी आपको पता चल गया होगा, पच्चीस हज़ार रुपये क्या किया है, सिक्योरिटी डिपॉजिट किया है ऑफिस के लिए, ठीक है। सिंपल से एंट्री है, ये कई बार आ चुकी है, मतलब कैश स्टडी वन में भी आई थी, टू में भी आई थी, ठीक है।
तो पच्चीस हज़ार रुपये की सिक्योरिटी डिपॉजिट की एंट्री कर देंगे under deposit assessed voucher payment, ठीक है। तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में होगा सिक्योरिटी डिपॉजिट, तो लेजर बनेगा यहाँ पर security deposit under deposit assets, आपको पता है डिपॉजिट असेस्ट, और यहाँ पर इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। डिपॉजिट असेस्ट के अंदर इसलिए जाएगा क्योंकि ये क्या है, जमा की हुई संपत्ति है, कितना, पच्चीस हज़ार रुपये। और यहाँ पर क्या था, चेक है या कैश है, इसको देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये चेक इशू किया गया, ठीक है। तो चेक इशू किया गया मतलब यहाँ पर क्रेडिट में H D F C bank हो जाएगी, ठीक है, H D F C bank, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली एंट्री है mister Joshi purchase cellphone five thousand and computer twenty five thousand in cash, ठीक है। दो आइटम खरीदे, दोनों फिक्स्ड असेट है और नगद खरीदे हैं, आपको पता चल गया होगा डेबिट क्रेडिट। तो डेबिट में यहाँ पर सेल फोन पहले हो जाएगा, लेजर बनेगा सेल फोन, और अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट के, फिक्स्ड असेट्स। सेल फोन कितने का है आपका, पाँच हज़ार रुपये का है। दूसरी बार फिर से डेबिट होगा कंप्यूटर, क्योंकि ये भी फिक्स्ड असेट है, और अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट्स, और इसे हम एंटर एक्सेप्ट, और ये कितना है, पच्चीस हज़ार का है, और इसे भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। क्रेडिट में आपका कौन होगा, कैश, क्योंकि यहाँ पर ये नगद खरीदा गया है, और ये भी एंट्री एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। अगली एंट्री देखते हैं। अगली entry mister Joshi appointed following employees, ठीक है। यहाँ पर निम्नलिखित जो एम्प्लॉय हैं इन्हें क्या किया है, अपॉइंट किया है, और ये एंट्री हमें नहीं करनी है क्योंकि यहाँ पर क्या की गई, सिर्फ बात की गई है, समझ गए ना। यहाँ पर क्या किया गया, सिर्फ बात की गई है, इसलिए ये एंट्री नहीं करनी है, ठीक है। इसको हम आगे करेंगे। अगला क्वेश्चन है mister Joshi purchase stationery in cash one thousand five hundred, ठीक है, मतलब पंद्रह सौ रुपये की स्टेशनरी खरीदी है, वो भी नगद खरीदी है, सिंपल सी एंट्री है। वाउचर पेमेंट डेबिट में स्टेशनरी लेजर बनेगा, तो लेजर बनाते हैं। स्टेशनरी एक्सपेंसेस अंडर किसके जाएगा, अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, ठीक है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, सभी प्रकार के खर्चे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाते हैं, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। इसका अमाउंट कितना होगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का आपका, नहीं स्टेशनरी का पंद्रह सौ रुपये, और क्रेडिट में कौन हो जाएगा, कैश, क्योंकि यहाँ पर ये नगद खर्च किया गया है, ठीक है, हो गया। अगली एंट्री देखते हैं, mister Joshi transfer cash ten thousand into petty cash, ठीक है। अब ये पीटी कैश क्या है इसको आप समझते हैं। देखिए कैश तो आपको पता है क्या किया है, ट्रांसफ़र किया है, ट्रांसफ़र किया है मतलब पैसा इधर से उधर किया होगा, ठीक है, यही होता है ट्रांसफ़र करना। तो यहाँ पर किस में ट्रांसफ़र किया है, पिटी कैश में। पिटी कैश क्या होता है देखिए, तो इन्होंने बिजनेस कितने से शुरू किया आपको पता होगा, अट्ठारह लाख रुपए से बिजनेस शुरू किया ना। तो इनके पास पैसा कितना है, तो इनके पास कैश मान के चलिए आप दो लाख रुपए तो इन्होंने कैश में बचा ही लिया था, उसमें से कुछ खर्च हो गया, तो डेढ़ लाख रुपए तब भी कैश में इनके पास होगा। अंदाज़ा लगाते हैं कितना होगा, डेढ़ लाख रुपए इनके पास कैश अभी भी होगा, ठीक है। तो अब होता यह है कि मान लेते हैं कि छोटे छोटे, जैसे मान लेते हैं दो सौ रुपये खर्च हो गए कहीं, तो क्या ये दो सौ रुपये मतलब डेढ़ लाख से खर्च करेंगे? ऐसा समझ सकते हैं कि हमारे पॉकेट में, हमारे पॉकेट में डेढ़ लाख रुपए रखे हुए हैं, ठीक है। और अगर हमें कहीं दस रुपये खर्च करने हो तो अगर हम डेढ़ लाख से दस रुपये खर्च करेंगे तो प्रॉब्लम ये होगी कि हमें अंदाज़ा नहीं रहेगा, हिसाब नहीं रहेगा कि कितना पैसा हमारे जेब में होगा, हमें बार बार काउंट करना होगा। जैसे दिन भर में अगर हम दस दस करके पाँच छः बार खर्च करते हैं तो उसके बाद हमें पूरा डेढ़ लाख रुपए काउंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा बड़े अमाउंट से छोटे छोटे खर्चे नहीं करते। हम क्या करते हैं कि अगर हमारे पास डेढ़ लाख रुपए कैश है, ये क्या है आपका कैश है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे दस हज़ार रुपये अलग, मतलब एक पॉकेट से दूसरी पॉकेट में ट्रांसफ़र कर लिया। सिंपल सी बात है, डेढ़ लाख से हमने दस हज़ार रुपये अलग दूसरी पॉकेट में रख लिए और अब जब हम खर्चे करेंगे छोटे मोटे सौ दो सौ वाले, तो वो हम इस दस हज़ार से यानी पिटी कैश से करेंगे। तो इससे कन्फ्यूजन नहीं होगी, यहाँ से दस हज़ार निकाले तो हमें पता है कि यहाँ पर एक चालीस रखा हुआ है और इधर से दस हज़ार से खर्चे कर रहे हैं। तो जब भी हमें काउंट करना होगा हमें सिर्फ ये वाला अमाउंट काउंट करना होगा, इससे हमें मतलब नहीं रहेगा, समझ गया। तो यही होता है पिटी कैश। जो पिटी कैश होता है वो कैश का ही दूसरा रूप होता है, ठीक है, मतलब आप कह सकते हैं ये कैश ही होता है, बस अंतर इतना है कि हम कैश से मतलब एक पॉकेट से दूसरी पॉकेट में उसको रख लेते हैं, समझ गए। तो आपको पता चल गया होगा डेबिट कौन होगा, तो डेबिट यहाँ पर पीटी कैश हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये है तो पाने वाला ही ना, इसके पास पैसा जा रहा है। और क्रेडिट कौन होगा? कैश, क्योंकि कैश से तो पैसा जाने वाला है, यानी एक लाख पचास हज़ार तो था, ये आपका कैश था और इसे ट्रांसफ़र करोगे तो कैश दस हज़ार रुपये कम नहीं हो जाएगा यहाँ से, तो जाने वाला हो गया, तो क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा? कैश हो जाएगा, ठीक है। लेजर पीटी कैश का बनेगा, अंडर किसके जाएगा? तो ये अंडर जाएगा कैश इन हैंड के। किसके जाएगा? कैश इन हैंड के, क्योंकि जो कैश का लेजर होता है, आपको पता होगा जो कैश होता है इसका लेजर पहले से बना होता है, लेकिन किसमें बना होता है? कैश इन हैंड में, पता है ना, कैश इन हैंड में बना होता है कैश का लेज़र। तो जो पिटी कैश है ये भी तो कैश ही है, तो इसलिए इसका भी लेज़र हम कैश इन हैंड में ही बनाएंगे। समझ गए होंगे आई थिंक। कोई कन्फ्यूजन है कमेंट कर सकते हैं, कन्फ्यूजन होनी नहीं चाहिए, बस कैश और पिटी कैश दोनों एक ही चीज़ें हैं, ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र हो रहा है तो वाउचर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? कंट्रा। क्यों? क्योंकि कंट्रा जो होता है ट्रांसफ़र के लिए यूज किया जाता है। अभी तक क्या कर रहे थे कि जब बैंक में पैसा जमा करते थे या निकालते थे तो हम दोनों जगह कंट्रा वाउचर लगाते थे। क्यों? क्योंकि वो दोनों में क्या हो रहा था? ट्रांसफ़र हो रहा था। हम बैंक में पैसा डालें या बैंक से पैसा निकालें हो तो ट्रांसफ़र ही रहा है ना, क्योंकि पैसा तो डालेंगे तब भी हमारा है, आएगा तब भी हमारा है, तो ट्रांसफ़र होता है, इसीलिए कंट्रा वाउचर लगाते हैं। और यहाँ पर भी क्या हो रहा है? कैश से पीटी कैश में ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है। तो ये भी कंट्रा वाउचर पे एंट्री जाएगी। वाउचर यहाँ पर कंट्रा लगाते हैं, क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा कितना? दस हज़ार रुपये। और डेबिट में कौन हो जाएगा? H D F C bank, sorry debit में पिटी कैश होगा, क्योंकि यहाँ पर हम पेटी कैश की एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। पेटी कैश पाने वाला कौन है? पेटी कैश। लेजर बनेगा इसका, तो यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी यानी अल्टर सी और पेटी कैश का लेजर बनाते हैं, ठीक है। तो ये पेटी कैश हो गया। अंडर किसके जाएगा? कैश इन हैंड के, आपको पता है कैश इन हैंड के अंडर जाएगा और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया दस हज़ार रुपये की एंट्री, और ये फाइनली एक्सेप्ट हो गई। और यहाँ पर ये लास्ट एंट्री थी अप्रैल की, तो ये अप्रैल मंथ जो है ये कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर इसका आपको हम ट्रायल बैलेंस दिखा देते हैं। वापस आते हैं डिस्प्ले ट्रायल बैलेंस, ये आपका ट्रायल बैलेंस है छोटा सा, क्योंकि अप्रैल में इसमें एंट्री बहुत कम आई है, ठीक है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और अपने ट्रायल बैलेंस के साथ मैच करें। इतने मिस्टेक नहीं की होगी क्योंकि काफ़ी सिंपल एंट्रियाँ थी अभी तक। और आने वाले वीडियोस में मई जून जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वहाँ पर हमें चीज़ें जो है वो नई नई मिलती रहेंगी, ठीक है। देखिए बिजनेस कैसा भी हो, स्टार्टिंग में तो आपकी लगभग यही एंट्री आनी है, फिक्स्ड एसेट खरीदी, एक्सपेंसेस किए, बिजनेस स्टार्ट किया, बैंक में पैसा जमा किया, हर बिजनेस में ये नॉर्मल सी एंट्रियाँ तो आपकी आती ही आती हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर भी वही सेम एंट्री आई थी। तो यहाँ पर अभी तक हमने क्या किया है, case study 3 यानी एक नई कंपनी बनाई है और हमने इन्वेंट्री मैनेजमेंट विद GST पर स्टार्ट कर दिया है case study 3 पर काम करना, जिसका अप्रैल मंथ कंप्लीट हो गया है। और जो मई मंथ है ये हम अगली वीडियो से देखेंगे और मई में कई सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी नई आने वाली हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.